नमस्कार दोस्तों गुड मॉनिंग सुप्रबाद दोस्तों जै बाबा काशिव विश्योनाथ तो आज हम आरके हैं बाबा काशिव विश्योनाथ जी के मंदिर उतरकाशी में और आप लोग देख सकते हो शरी काशिव विश्योनाथ मंदिर जो मुख्या जासे मतलब इंट्र करें होती है मुख्य द्वार है बाबाकाशी विश्वनाजी का और आप लोग देख सकते हो बाबाकाशी विश्वनाजी का भगया मंदिर दोस्तों यह मंदिर उत्रकाशी प्रोपर उत्रकाशी जिल्ले का मुख्यालय है वहाँ पर बाबाकाशी विश्वनाजी का मंदिर है आप लोग देख सकते हो मंदिर को इधर सैड से भी और दोस्तों ये मंदिर इस टाइब का जैसे के क्छतनात मंदिर है जो गर्व है और जो यह आप लोग देख सकते हो यह अंदर इसका यह यहां घर्व रहे हैं और जो बाहर वाला है वहाँ पर नंदी जी महाराज रहते हैं और दोस्तों यहां का वातबरण आप लोग देक सकते हो क्यांकर द antenna है और आप लोग देख सकते हैं पर का Ninja दर्सन करने कि अदीस विद्व से बाबा का शबिशेनाजी की भरसन कंने लोग आते हैं और आप लोगई यहां से देन से दूस्तों resources आगेसे अंदर यह यहां से बाहर आते हैं और यहां पे दीपक जालाते हैं और दूब्त्ति यहां पर कि अंदर हम नहीं है और और यहां पर आप लोग देख सकते हो यहां पर सामने है शूरे कुंड और इसे कि अगर हम दूसरी तरफ जाते हैं तो दूसरी तरफ से हम जो यहां पर सामने हलके से नंदी जी दिख रहे है नीचे इधर साइड से भी आप लोग मंदिर का व्यू देख सकते हो और अभी दोस्तों शुबे का टाइम है तो अभी दूबे तोड़ा चमक रही है कैमरे में और आप लोग यहां की जो नकासी है इस नकासी को भी आप लोग देख सकते हो किस परकार की नकासी इस मंदिर पर की गई ही है और दोस्तों इदर से छोटे-छोटे दर्वाजे भी हैं और यहां पर हैं हमारे नंदी माहराज जी कि ब्राजमान आप लोग देख सकते हो यहां पर नंदी माहराज जी के मुझे यहां पर गंगाजल की धारा आती है और यहां पर नंदी माराज का सिंगार यह आप लोग देख सकते हैं और दोस्तों इसके नीचे सिविलिंग आप लोग देख सकते हैं और इस सिविलिंग को हम अपने तोड़ा सर पर लगाते हैं और आँखों पर लगाते हैं और दोस्तों यह है सु जो ले बबावान का यहां पर जो चक्र बना है अगर इसको आँखों में लगाए तो आँखें तेज हो जाती है तो दोस्तों अब हम आ गए हैं मंदिर के अंदर गज़ गिरे में सब परतम आपके नंदी जी महाराज दिए आँगे और दोस्तों यह है बाबा काशिव विश्योनाद महाराज जी आप देख सकते हो बाबा काशिव विश्योनाद महाराज जी को दोस्तों यही गर्व गिरे है बाबा काशी विश्यनाद जी का और यह भारवाला बरांडा यहां पर नंदी जी माराज रहते हैं और यहां पर है दोस्तों हवन कुंडी जहां पर हवन होता है और यह मंदिर के जैस्ट बगल में है हवन कुंडी और यह सामने चादरवाला है यहां पर कथा बगेरा होता है और जैसे कारिकरम होते हैं सिवरात्रे में और यह सामने आप लोग देख सकते हैं छोटे बड़े मंदि मंधिर हैं और दोस्तर तरह आप परवुक मंधिर है दोस्तों यह है यहां पर Quran की दोस्तों जब हम मंदिर से नीज़े होते हैं तो यहां से मंदिर का भीव आप लोग देख सकते हो और सबसे अच्छा भेव यह Elise ए- से दिखता है मंदिर का बाबा का शिव्श्यनात जी का तेस्तंब को आप लोग इस्ती सुल को देख सकते हो कहा जाते हैं दोस्तों ये तरफोल igers एतनी है कि ये सिस्थ नाग भगवान के जो फण पर है उसमें है और दोस्तों यहां पर आप लोग साक्षात मां भगवति के इदर सन कर सकते हैं और यहां से ताम पातर इदर से रखा गया है और इदर दोस्तों आप लोग तिर्शूल को देख सकते हो दोस्तों देश वर के बैग्यानिक इस तिर्शूल के धातु का पता नहीं लगा पाए क्योंकि तिर्शूल अलग अलग धातों से मिलकर बना हुआ है और इसकी गहराई दोस्तों आज तक पता नहीं है कि इसकी गहराई इतनी है और भार का वियू आप लोग देख सकते हो मा शक्ती मंदिर का और दोस्तों इसके साथ साथ यहां पे छोटे बड़े मंदिर और भी है जैसे गणेश भगवान जी का मंदिर हनवान जी का मंदिर भी पेंटिंग उजदिन यहां पर बनाए थी और काफी फेमस पेंटिंग है दोस्तों यहां की और यह आप लोग देख सकते हुए वाली पेंटिंग भी हमने यहां पर बनाए थी यह पेंटिंग बनाए जादा भी नहीं हुआ डेट साल तक हुआ है और इस दिवाल में दोस्तों शिलंग काफी थी तो बहुत अच्छे-अच्छे पोट्रेट यहां पर हमने बनाए थि तो शिलंग के कारां यह पोट्रेट कहीं-कहीं से अलके-लके से खराबी हो रहे क्योंकि दिवाल में काफी शिलन थी और आप लोग देख सकते हैं यहां पर जैसे फरसराम महाराज हो गए और जैसे कुछ माताई हैं जिनोंने यहां पर विश्वनाद मंदिर में आके तपस्या की हैं और कुछ जैसे संकराचारी जी हो गए और भगवान फर् लग्यां पे मंदी सreंकला बनाएंटी तो दोस्तों जुन हर्मानजी माहराज और दोस्तों अब आगे हैंं हर्मान जी महराज मंदीर में जैसा कि मैंने आपको पहले भी एक ब्लोग दीखाई था जिसले नम यापर जणडा लगाए था हरमान जी महराज का और आज दोस्तों दूबारा सुबाग्ला के प्राप वाट है बाबा काशक रिशोना जी के मंधिर में आने का और इसे के साथ दोस्तों हमान जी मंधिर में हम अभी आ गए हैं और आप लोग देख सकते हैं यहां पर मंगल बाहर को या सारे बाहर को या अन्या जिन भी हम यहां पर हन्मान 40 रोज नित दिन पढ़ सकते हैं यहां पर बड़े-बड़े बोर्ड लगाए गए हैं तो आप लोग अगर उतरका से आते हैं तो जरूर बाबकाशी विश्वनात मंदिर प्रांगण में गुमें पहां आपको बहुत सांती और शुगून मिलेगा और यहां पर बाबा का अश्रवाद मिलेगा तो दोस्तों आप लोग वीडियो लाइक कमेड़े